हलो और वेलकम फ्रेंट्स, ओपन ओफिस कैल्क सीखने की सीरिज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है ओपन ओफिस कैल्क की, कैल्क में क्या खास है, कैल्क में दो चीज़े हम सीखेंगे, एक तो एक्सल के जैसे अलफा न्यूमेरिक वैल्यू इसको अगर हमें multiply करना हो या add करना हो, तो उसको कैसे कर सकते हैं, ठीक है, अलफा न्यूमेरिक वैल्यू को, यानि कि अगर आप न्यूमेरिक वैल्यू भी लिखते हैं, और उसके साथ साथ alphabet value भी आती है, मतलब alphabet like kg लिखते हैं 10 kg, तो 10 भी है और kg भी है, तो दोनों कखिंगे दूसरी N-A-error के बारे में जानेंगे ठीक है तो चलिए आईये Start करते हैं है यहां पर देख सकते हैं यह पिनलिखा हुआ अब इसके लिए हमें drop-down बनाना थो जितने हिस्से में को drop down बनाना है, उतना हिससा select कर लिजे, अब हमें सीधा यहां से data tab पे जाना है, और data tab पे जाने के बाद ये validity option पे click कर देना है, हम drop down बनाना चाहते हैं, drop down अलग अलग तरीके से बनाए जा सकते हैं, इसमें बहुत सारे तरीके देऊ हैं, फिलहाल अभी हमें, छोटा सा drop down ही create कर दिया, और भी अगर कुछ देना चाहें, तो यहां पे दे सकते हैं, ठीक है, जैसे कि यहां पे कर देता हूँ, मैं wheat, wh, e, a, t wheat गे हूँ, ठीक है, और यहां से ok कर दीजे, तो अभी selected range में देखेंगे, यह जो range select किये मैंने, इसमें वही वही नाम आपको देखेंगे, ठीक है, अब हमें क्या करना है, यहां पर हमें price यहां पे लेके आना है, तो यह लिख दिया मैंने price, उच इस तरीके से, ठीक है, अब यहां पर जब हम जाएंगे, तो drop down हमें दिखेंगे, drop down से हम चूज कर सकते हैं, like rice की बात कर लेते हैं, तो यह rice आ गया, ठीक है, फिर यहां पर कुछ और बात कर लेते हैं लाइक टोमैटो के बात कर लेते हैं तो यह टोमैटो आ गया तो यह तो ड्रॉप डाउन बनाने का तरीका है यह मैंने पहले भी आपको बताया है और यहां पर शुगर आ गया फिर एट लास्ट यहां पर देखेंगे तो यह वीड भी आ गया है तो यह सब हमने ले लिया, अब यहां पर, अब यहां पर हमें unit की unit देना है, तो यह unit कर देते हैं यहां पर, और unit करने के बाद, यहां पर हम kg के साथ unit लिखना चाहते हैं, तो कैसे लिखेंगे, यहां पर 6 कर देंगे, और kg कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से, यह मैंने लिख देता हूँ में 20 kg ठीक है यह हमने लिख दिया है और अब इन दोनों को multiply करके total लेके आने की बात है तो यहाँ पर total लेके आते हैं ठीक है Excel में तो बहुत असान है इसमें देखते हैं कैसे करते हैं तो यह total कर दिया हमने और यहाँ पर इस equal का निशान लगाएंगे और 40 select किया into 6 तो जैसे इसको select करके enter करेंगे तो यह हैश value यहाँ पर भी error आपको show होगी तो इसके लिए क्या करना है हमें यह जो range है इसको आपको select करना है ठीक है पहले तो इसको हटा देता हूँ यहां से यह जो कुछ भी लिखा हुआ है इसे मैं हटा देता हूँ unit मैं हटा देता हूँ ठीक है और यह range हमको select कर रखनी है और यहां से आपको प्रेस करना है control one ठीक है तो control के साथ जैसे यह one करते हैं तो यहाँ पर भी format sales वाला dialog box open हो जाता है और नीचे यहाँ पर देखेंगे यह देखें नीचे इसमें दिया हुआ है यहाँ पर जाएंगे तो इसको आपको हटाना है जो general लिखा हुआ है उसे हटा देना है अब यह 0 भी कर सकते हैं 0 gap kg ठीक है इस तरीके से आपको लिख देना और ok कर देना है जैसे यह ok करेंगे तो यहाँ kg अपने आप आएगा ठीक है तो यह हमने कर दिया है अब यहाँ पर 6 लिखता हूँ तो kg अपने आप आप आ अब पादे यह इस तरीके से तो जैसे करवाएंगे तो आप देखेंगे कि इनका Total Price भी आ रहा है आयोप की बात समझ में आई होगी होगी इस तरीकेसे आप कर सकते हैं किसी भी यूनिट को बनाना हो तो ऐसे यह आप कर सकते हैं ऐहाँ कर देता हूं और यहाँ पर हम लगा से समझ में आएगा tap button प्रिस कर दिया है और हम sugar को ढूंड़ना चाहते है शुगर के बारे में जानकरी लेना चाहते है तो sugar को select कर लिया आप यहाँ से भी कर सकते हैं ठीक है अब यहाँ पर इस पूरे range को कर लिजे select और f4 function button दबा के करना है fridge तो पहले सेलेक किया और फिर अब फ्रेज कर देता हूं F4 function बटन दबा करके तो यह सारा data फ्रेज हो गया है आप देख सकते हैं कॉमा देंगे और फिर यहां पर कहा रहा है column index number तो हमें total के बारे में जानना है ठीक है sugar का total कितना हुआ इसके बारे में जानना है तो यहां से हम जरा count करते हैं यह पहला column हुआ यह दूसरा column हुआ यह तीसरा column हुआ और total जो है चौथा column है तो आप यहां 4 प्रेस कर दीजे कॉमा दीजे फिर यहां पर 0 दे दीजे exact match के लिए आप देख सकते हैं exact match false दिया हुआ है यानि कि exact match अगर आपको करना है तो आपको 0 देना होगा और approximate match के लिए यानि approximate match जो दिया हुआ है इसके लिए आपको one प्रेस करना है तो फिलाल हमें exact match पता करना है bracket को close किजी और you have to hit enter you can see the result यहां पर 210 आया हुआ है ओके पर नाम change कर देते हैं like मैं रख देता हूं wheat ठीक है तो यहां पर लिखा मैंने ठीक है यह लिख दिया salt मिलेगा नहीं इसकी वज़ा से यह n error आ रहा है ठीक है अगर मैं यहां पर salt लिख देता हूं ठीक है तो क्या होगा जैसे माल यह rice को अटा देता हूं अभी लिख देता हूं मैं directly salt तो यह जो n error आ रहा है वो खतम हो जाएगा फिर आपके पास salt की कीमत आ जाएगी यहां प आयो की बात समझ में आई होगी वीडियो अच्छी लगे तो share करें thank you for watching this video